नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। आज हम बात करेंगे बच्चों में लगातार बढ़ रहे कोरोना संक्रमण पर। कोविड-19 की दूसरी लहर पहले से ज्यादा खतरनाक है। कोरोना अब आम लोगों के बीच भी काफी तेजी से फैल रहा है। बड़ों के साथ बच्चे भी इसका शिकार हो रहे हैं। बच्चों में कोरोना संक्रमण बढ़ना एक चिंता का विषय बन गया है। कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन के कारण तेजी से संक्रमण फैल रहा है, जिसके साथ अब बच्चों में भी संक्रमण के स्पष्ट लक्षण दिखाई देने लगे हैं। देश भर में कोरोना वायरस के संक्रमण की दूसरी लहर बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। इस म्यूटेंट वायरस का नया स्ट्रेन बहुत ही ज्यादा तेजी से फैल रहा है, बल्कि लक्षण तो अलग ही दिखा रहा है। इसके अलावा इस बार के स्ट्रेन के संक्रमण ने एक नई चिंता भी पैदा कर दी है, वह है बच्चों का संक्रमण। पहले देखा गया था कि बच्चों को यह वायरस प्रभावित नहीं करता है, लेकिन अब बच्चों के संक्रमण भी सामने आने लगे हैं। वयस्क लोगों में जहां कोरोना की वजह से काफी ज्यादा बीमारी फैल रही है, वहीं कुछ बच्चों में संक्रमण के बाद भी वो बड़ों की तरह बीमारी नहीं पड़ रही है और कुछ में तो कोरोना वायरस के लक्षण तक नजर नहीं आते। हालांकि ये दूसरी लहर बच्चों के लिए काफी भारी साबित हो रही है। कोविड-19 का शिकार बच्चों में बुखार और गैस्ट्रोएंटराइटिस के लक्षण भी देखने में आ रहे हैं। हेल्थ वेबसाइट मायो क्लिनिक के अनुसार आइए जानते हैं बच्चों में कोरोना के लक्षण और किस तरह से उनकी देखभाल करनी चाहिए। बच्चों में कोविड-19 के लक्षण। कोविड-19 में बच्चे और वयस्क कुछ समान लक्षण भी महसूस करते हैं, जैसे हरारत और ठंड महसूस होना। कई बच्चे तो 1 से 2 सप्ताह में ठीक हो जाते हैं। कोरोना के संभावित लक्षण में शामिल हो सकते हैं बुखार या ठंड लगना, बहती नाक, खांसी, गले में खराश, सांस की तकलीफ या सांस लेने में कठिनाई, थकान होना, सर दर्द होना, मांसपेशियों में दर्द होना या शरीर में दर्द होना, मतली या उल्टी करना या दस्त होना, डायरिया होना, भूख कम लगना, स्वाद या सूंघने की क्षमता तथा पेट में दर्द।
अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे में कोविड-19 के लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो बिना देर किए डॉक्टर को कॉल करें। अपने बच्चे को घर के किसी एक कमरे में रखें और घर के बाकी सदस्यों से दूर रखें। अगर संभव हो सके तो बच्चों को बाथरूम से अटैच वाले कमरे में रखें और बाकी अन्य सदस्यों के लिए एक अलग बाथरूम रखें। WHO द्वारा कोरोना के संदर्भ में दिए गए निर्देशों में मसलन क्वारंटाइन और आइसोलेशन का पूरी तरह से पालन करें। कोविड-19 के लिए नोजल स्वैब टेस्ट होता है, जिसमें स्वैब नाक में डाला जाता है। इसके लिए अपने बच्चों को पहले से ही मानसिक तौर पर तैयार करें ताकि एंड समय पर वो ज्यादा स्ट्रेस ना ले। ऐसे में जब कोविड का टेस्ट होगा तो वो भी टेस्ट में सपोर्ट करेगा। आपको बता दें कि बच्चों के लिए भी खतरा है ये नया वेरिएंट का। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट में B point one point one seven और खास तौर पर भारत के B point one point six one seven variant बच्चों के लिए बहुत खतरनाक माने जा रहे हैं। भारत और दुनिया में जहां भी स्कूल खुले हैं वहां से बच्चों के संक्रमित होने की खबरें आ रही हैं, जिससे स्कूलों को फिर से बंद करने की नौबत आ गई है। बच्चों में बढ़ रहे संक्रमण को देखकर माता-पिता भी चिंता में हैं। ऐसे में सवाल उठ रहा है, क्या बच्चों को कोविड संक्रमण गंभीर अवस्था में पहुंच सकता है? सोशल मीडिया पर माता-पिता अपनी चिंताएं और आशंकाएं जता रहे हैं। दरअसल वायरस जब this is repeat social media पर माता-पिता अपनी चिंताएं और आशंकाएं जता रहे हैं। दरअसल वायरस जब वायरस अपना जेनेटिक कोड बदलता है तब वह इंसान की प्रतिरोधक क्षमता और एंटीबॉडीज के बचते हुए हमले करने के रास्ते भी खोज लेता है। इसके साथ ही वह और ज्यादा आक्रामक हो जाता है और ज्यादा तेजी से संक्रमण फैलाने में सक्षम हो जाता है। यही वजह है कि अभी ना केवल संक्रमण को तेजी से बढ़ रहा है, बच्चे भी इसकी चपेट में आने लगे हैं। कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन की उम्र का अंतर नहीं देख रहे हैं। एक साल से लेकर 16 साल के बच्चे तो संक्रमित हो ही रहे हैं, नवजात शिशु भी अपनी संक्रमित मां के संक्रमण लेकर पैदा हो रहे हैं। ऐसे में गंभीर बीमारियों से पीड़ित बच्चों को ज्यादा खतरा है। वहीं बच्चे संक्रमण फैलाएंगे इसकी भी आशंका ज्यादा हो गई है। बच्चों की देखभाल करने वाले माता-पिता से लेकर घर के बुजुर्गों पर संक्रमण का खतरा बढ़ जाता है। इन हालातों में सबसे अच्छा तो यही होगा कि जैसे ही बच्चों में कोरोना संक्रमण के हल्के लक्षण भी दिखते हैं, सावधानी अपनाने में कोताही नहीं बरतनी चाहिए। बच्चों को मास्क पहनाने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, उनका ऊंचा मनोबल बनाए रखा जाए और उन्हें सावधानी और डर में अंतर भी बताते रहना चाहिए।
ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।